नमस्कार दोस्तों, आप सबका आपकी चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा VCP Pattern किस तरह से काम करता है, किस तरह से आपको बेनिफिट मिलता है, उसका एक डिटेल वीडियो भी बनाया है, तो आप वो भी जाके चेक कर सकते हो। एंड मैं आज, आज आपको एग्जाम्पल के जरिए आपको बताऊंगा तो किस तरह से हमने ट्रेड लिया था गोदफ्रे फिलिप में, तो वो मैं आपको बताऊंगा। एंड उसके बाद आप दूसरा एक स्टॉक है वो भी मैं आपको बताऊंगा, उसमें इसी तरह का एक स्ट्रक्चर अभी बन रहा है, राइट। तो इसमें आप देखेंगे तो वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रेक्शन यानी वीसीपी मतलब Volatility Contraction Pattern, वो क्या होता है वो डिटेल में हम डिस्कशन नहीं करेंगे, बट जैसे आप देखेंगे तो एक यहाँ पे जो वॉलेटिलिटी थी, मतलब ये जो हाई पॉइंट एंड ये लो पॉइंट, तो इसका आप काउंट करेंगे, राइट। उसके बाद का आप देखेंगे तो यहाँ पे कम होती जा रही है, ये देखेंगे तो आप वॉलेटिलिटी यहाँ पे कम होती जा रही है, राइट। मैं यहाँ पे वापस आपको बताता हूँ, जैसे कि आप ये, ये पॉइंट्स एंड ये पॉइंट यहाँ पे आप देखेंगे तो ये आ, बड़ा एरिया है, उसके बाद देखेंगे तो ये थोड़ा सा कम हो गया है, उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे और कम हो गया है, इसके बाद रेंज और छोटी होती जा रही है, यानी कि स्क्वीज हो रहा है यहाँ पे। इन सिंपल लैंग्वेज हम बोले तो, तो आप ऐसे भी देख सकते हो और ऐसे भी आप मेजर कर सकते हो, इस तरह से भी मेजर कर सकते हो। यहाँ पे टूल भी अवेलेबल है। तो ये देखेंगे तो फर्स्ट टाइम 32% यहाँ पे डाउन मूवमेंट था, यहाँ से लेके यहाँ तक का। सेकंड टाइम देखेंगे तो ये डाउन मूवमेंट 25% का हो गया, आप देख सकते हो यहाँ पे। थर्ड टाइम हम देखेंगे तो ये और कम हो जाएगा यहाँ पे, राइट। यहाँ से मैं काउंट करूंगा तो ये और कम हो गया, तो यहाँ पे 17% हो गया। तो ये वॉलेटिलिटी कम होती जा रही है, राइट। तो ये एक चांस होता है, आप देखेंगे तो यहाँ पे और कम हो गई, यहाँ पे आप देखेंगे तो और कम हो गई। एंड यहाँ पे जो चीज हुई है, राइट, यहाँ पे जो चीज हुई है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ से ट्रेड लिया था एंड क्या जबरदस्त मूवमेंट आई है 1150 से लेके 400। तो आप परसेंटेज में भी काउंट करेंगे तो ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव परसेंट का एक आ, जबरदस्त मूवमेंट देखने को मिला। तो ये एक अच्छा पैटर्न रहता है एंड काफी आपको क्लोजली वॉच करना पड़ेगा, तब जाके आपको एक चीज इसमें समझ में आएगी एंड अच्छा मूवमेंट आपको मिलेगा। अभी ऐसा नहीं है कि चलो हम कहीं पे भी ये उठा ले, राइट, जहां पे ये वॉलेटिलिटी खत्म हो जाएगी एंड वॉल्यूम एकदम खत्म हो जाएगी, ड्राई हो जाएंगे एंड धीरे धीरे यहाँ पे वॉल्यूम बिल्ड होगा, एकदम स्क्वीज हो जाएगा एंड उसके बाद यहाँ पे एक बाइंग भी देखने को मिलेगी, स्ट्रॉन्ग कैंडल भी मिलेगी, उसके साथ वॉल्यूम भी आपको देखने को मिलेगा, राइट। तो ये पॉकेट पॉइंट भी आप कह सकते हो यहाँ पे। एंड उसके बाद एक जबरदस्त मूवमेंट देखने को मिला था। अब सेम ही एक दूसरा चार्ट अभी बन रहा है, वो है लोरस लैब में, राइट। तो लोरस लैब में भी ऐसा ही बना है। मैं यहाँ पे नेम राइट डाउन कर देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे लोरस लैब में यहाँ पे देखेंगे, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। अभी कंस्ट्रक्शन, अभी मीन्स ये पैटर्न अभी फॉर्म हो ही रहा है, तो ये ध्यान से आप देखेंगे तो यहाँ पे भी ये थर्टी परसेंट का यहाँ पे ऑलमोस्ट डाउन मूवमेंट आया था। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे ऑलमोस्ट एटीन परसेंट का मूवमेंट आया था। अभी यहाँ पे कंस्ट्रक्ट हो रहा है, माइट भी यहाँ पे एक और, और बार इस तरह से होगा एंड पॉसिबिलिटीज है कि ये एक बड़ा मूवमेंट आपको दे सकता है, राइट। तो ये स्टॉक्स भी आप वॉच कर सकते हो। तो पर्पस ये था कि आपको समझ में आया कि किस तरह से ये VCP pattern प्रॉपरली वर्क करता है, तो आप भी उसमें आ, ट्रेड ले सकते हो। थोड़ा सा आप समझे, आप गोदफ्रे, गोदफ्रे फिलिप का जो चार्ट अभी मैंने बताया था वो भी आप वापस स्टडी करें कि उसमें क्या हुआ था, कब ब्रेकआउट हुआ था, थोड़ा स्टडी करेंगे तो एक आपको एक आइडिया लगेगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया था या फिर यहाँ पे हो गया था, तो ये देखो टाइम लगता है। ऐसा नहीं है कि ये फेल हो गया है। जैसे यहाँ पे अब गया तो माइट भी अब जाना चाहिए था, बट ये देखो बार बार यहाँ पे फेल हुआ एंड ये टाइम पे ही चला, राइट। तो ये चीज आपको ऑब्जर्व करनी है। तो ये था वीसीपी के रिगार्डिंग। माइट भी आपको एक चीज सीखने को मिलेगी एंड ऐसे ही आपको दूसरे कोई पैटर्न आपको मिल रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आज का वीडियो कैसे लगा आप वो भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। सो आज के लिए इतना ही है वीसीपी के लिए छोटा सा वीडियो, आ, ये आपको जरूर हेल्प करेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।